आज का मरवी से रहे हैं कि प्रशनावली एक पॉंट 6 प्रशनावली एक पॉंट 6 शुरू करने से पहले हमें गातांक नियम के बारें बता होना चीए तो जैसे अगर A की पावर M हो और गुना में इसके A की पावर N हो दोनों में यहां पे आधार एक समान है A है दोनों जगें तो यहां पे क्या होता है अगर बेस यानि आधार बराबर हो तो जो इसकी सक्तियां है यानि पावर्स है उनका चोड़ हो जाता है ठीक है तो A की पावर N गुना में A की पावर N किसके बराबर हुआ A की पावर M पलस N अगला नीव हम देख लिते है अगर A की पावर M है और उसकी ब्रेकट में पूरी पावर N है तो ये दोनों पावर किसकी हुई A की तो हम इसको कैसे लिख सकते है A की पावर M गुना में N ठीक है अगर A की पावर M है और A की पावर N है अब जो पावर नीचे होती है उसको अगर उपर लेके जाएं तो वो क्या हो जाती है? अगर जो पावर M तो धनात्मक है क्योंकि वो उपर है और A की पावर N ये नीचे है दोनों पावर A की है तो हम इकठा A पे लिख सकते हैं तो उपर जाके क्या हो जाएगी? वो A की पावर माइनस N ठीक है और यहां से इस चीज़ को देखते हैं तो तब क्या होगा? यहां पे यह फॉर्मुला लगाते हैं A की पावर N और A की पावर माइनस N तो दुनों का जोड़ हो जाएगा A की पावर M माइनस N ये आ जाएगा हमारे पास ठीक है? एक और नियम है छोटा हाँ वो भी देख लेते हैं A की पावर M है और B की पावर B यही है M अलगा A और B दुनों की पावर एक समान है तो क्या होगा? इसको इकठा लिख देंगे और पूरी की पावर M लिख देंगे ये चार फोर्मूले हैं आपके पास बिल्कुल आसान है अगर ये आपको समझ में आ जाते हैं तो एकसरसाइज बिल्कुल आसान है आपके लिए आईए सुरू करते हैं पहला स्वाल आईए हम पहले स्वाल के पहले पार्ट को करते हैं पहला पार्ट के हैं 64 की पावर 1 बटे 2 चिक है तो इसके लिए क्या करते हैं सबसे पहले 64 के गुन्खन कर लेते हैं दो पे जाएगा 32 दो पे जाएगा 16 दो अठे 16 दो चोके 8 और दो दो ने 4 तो एक दो तीन चार पांच छे तो ये दो की पावर कितने आई 6 तो हम यहां पे लिख लेते हैं दो की पावर 6 और उपर कितनी पावर हैं एक प्रटे दो यानि 64 की जाएगा दो की पावर 6 और अब हम यह फूर्मूला यहां पे लगाएंगे चुकि ए की पावर M और पूरे की पावर N यह किसके बराबर होता है ए की पावर M गुना में N ठीक है तो इसी परकार दो की पावर 6 गुना में क्या हो जाएगा एक प्रटे दो मतलए यह M है यह N है तो दोनों की गुना हो गई तो दो तिया 6 तो यह हमारे पास क्या है दो की पावर 3 दो की पावर 3 क्या होता है दो गुना में दो गुना में दो दो दुने चार चार दुनी आठ तो हमारे पास का उत्तर कितना आगया आठ आई हम अगले सवाल को देखते हैं अगले सवाल में भी हमने सेम तरीके से करना है 32 के गुना कर निकाल लेते हैं देख लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच यह आई, दो की पावर पांच, तो 32 की जगन लिखे लिखते हैं दो की पावर पांच पुरा है, यह ठीक है, अब फिर वही चीज यहां पे होगी मदलब M गुना में N, अगर यह M है, यह N है तो M गुना N हो जाएगा यानि पांच गुना में एक प्रिटे पांच, तो यह पांच से पांच कैंसल, उत्तर की तना आगया हमारे पास, दो अभी तक यह फोर्मुला लग रहा है, दोनों स्वालों में यह फोर्मुला लग है अब अगले पार्ट को देखते हैं अगला पार्ट का है 125 की पावर, एक प्रिटे थी बहुत ही आसान क्वेश्चन है आजिया हम इसे करते हैं वही तरीका अपनाएंगे, 125 की गुनन कर निकाल लेते हैं पांच अलश्ट में तो पांच पे जाएगा पांच दूनी दस, दो बची की पावर पांच की पावर, तीन गुनन तो आई हम इसको 125 की जगे लिक लेते हैं ठीक है, और उपर पावर कितनी है, एक बटा तीन तो यह क्या मन जाएगा, पांच की पावर तीन गुना में एक बटे तीन सेम यही फोर्मुला लगा यहां पर भी, ठीक है तो इस परकार सिपले स्वाल स्माट तो ते